नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। बीबी मुस्कान नाम तो सबने सुना ही है। एक स्कूल में पढ़ने वाली एक आम सी लड़की karnataka के बुर्का विवाद से चर्चा में आई और मीडिया की सुर्खियों में शुमार हो गई। एक वक्त था जब ये लड़की हर न्यूज़ चैनल पर प्रमुखता के साथ दिखाई जा रही थी। मुस्कान को भारत की महान महिला बताया गया, al qaeda से तारीफ मिली, लाखों रुपए के इनाम और ढेर सारे तोहफे से नवाजा गया। ये सही था या गलत बताना मुश्किल है, लेकिन ये लड़की एक बार फिर से खबरों में है। मुस्कान बिना पुलिस को बताए परिवार के साथ सऊदी अरब चली गई है, जिसे लेकर विवाद जोरों पर है। क्या है पूरा मामला, जानने के लिए देखिए हमारी रिपोर्ट। karnataka के बुर्का विवाद से चर्चा में आई बीबी muskan jainab khan अब एक नए विवाद में घिरती दिखाई दे रही हैं। बताया जा रहा है कि बिना स्थानीय पुलिस को सूचित किए मुस्कान अपने परिवार के साथ सऊदी अरब चली गई हैं। ऐसा माना जा रहा है कि मुस्कान पूरे परिवार के साथ मजहबी यात्रा पर पच्चीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को निकली हैं। साथ ही कहा जा रहा है कि वो अठारह मई दो हज़ार बाईस को मक्का की यात्रा करेंगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्थानीय पुलिस ने Muskan Khan की सुरक्षा को देखते हुए उन्हें अपने कहीं आने जाने की गतिविधियों की जानकारी देते रहने के लिए कहा था। ऐसे में बिना पुलिस को बताए उनके सऊदी अरब चले जाने से पुलिसकर्मी चिंतित हैं। Muskan Khan karnataka के Mandya में P E S college of art science and commerce की स्टूडेंट हैं। इसी कॉलेज में उन्होंने हिजाब विवाद के दौरान Allahu Akbar का नारा लगाया था। मुस्कान की सऊदी अरब यात्रा आतंकी समूह al qaeda के मुखिया ऐमान अल जवाहरी से मिली तारीफ के एक महीने बाद हुई है। ये तारीफ मुस्कान के हिंदू छात्रों के आगे लगाए गए Allahu Akbar के नारे के बाद की गई थी। नौ मिनट के वीडियो में अल जवाहरी ने खुद को मुस्कान से प्रभावित बताया था। जवाहरी ने मुस्कान को भारत की महान महिला बताते हुए उनके समर्थन में एक कविता भी गाई थी। al qaeda से मिली तारीफ के एक महीने बाद मुस्कान का बिना स्थानीय पुलिस को सूचित किए उमरा करने जाना कुछ लोगों के संदेह पैदा कर रहा है। हिंदू संगठनों ने इस मामले में Muskan Khan के खिलाफ जांच की मांग की है। हिंदू समूह ने al qaeda से संबंधों के साथ मुस्कान को मिले उपहारों और पैसों की पड़ताल की आवाज उठाई है। मुस्कान की नारेबाजी से ये बात भी निकलकर सामने आई थी कि उनका संबंध चरमपंथी इस्लामी समूह पी एफ आई से भी है। इस संबंध में बीच की कड़ी मुस्कान के अब्बा अब्दुल सुकूर रहे थे। karnataka बुर्का विवाद के दौरान मुस्कान बीबी मुस्लिम समूह में काफी चर्चित हो गई थी। उनको उपहार और गिफ्ट देने वालों की भरमार लग गई थी, जिसमें मुंबई से कांग्रेस के विधायक जिशान सिद्दीकी भी शामिल थे। जिशान ने मुस्कान को आईफोन और स्मार्ट वॉच दिया था। वहीं जमीयत उलेमा ने मुस्कान को पांच लाख रुपए कैश देने की घोषणा की थी।
इतना सब होने के बावजूद सवाल उठना लाजमी है। al qaeda से तारीफ मिलना, पी एफ आई से अब्बा जान का संबंध होना और अब बिना बताए सऊदी अरब चले जाना, वो भी पुलिस को बिना बताए, ये सब बातें वाकई में मुस्कान जैनब को सवालों के घेरे में खड़ा करती हैं। हिंदू संगठनों की इस पूरे मामले की जांच करने की मांग बेबुनियाद नहीं है। पी एफ आई और al qaeda की जांच होना जरूरी है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।